पंतप्रदान नरेंद्र मोदी अंसमन की बाधा कारिकरम सुर्य थेट जव्यन अपसर मिला था ये खिलाडी जीवन की अने चुनोतियों को पार करते हुए यहां पहुंचे हैं आज उनके पास आपके प्यार और सपोर्ड की ताकत है इसलिए आईए मिलकर अपने सभी खिलाडियों को अपनी शुब कामनाएं उनका होसला बढ़ाएं सोशल मीडिया पर आल साथ अपना विक्टरी पंच शेयर करिए इंडिया के लिए चीयर करिए साथियों जो देश के लिए तिरंगा उठाता है उसके सम्मान में भावनाओं से भर जाना स्वाभावी की है देश भक्ति ये भावना हम सब को जोडती है कल यानि 26 जुलाई को करगिल विजय दिवस भी है करगिल का युद्ध भारत की सेनाव के शौरी और संयम का ऐसा प्रतीक है जिसे पुरी दुनिया ने देखा है इस बार ये गवरवशाली दिवस भी अमरुत महुतसव के बीश में मनाये जाएगा इसलिए ये और भी खास हो जाता है मैं चाहूंगा कि आप करगिल के रोमान चीत कर देने वाली गाथा जरूर पड़े करगिल के वीरों को हम सब नमन करें साथियों इस बार 15 अगस को देश अपनी आजहादी के 75 वे साल में प्रवेश कर रहा है ये हमारा बहुत बड़ा सौभाग है कि जिस आजहादी के राक्षी बन रहा है आपको याद होगा आजहादी के 75 साल मनाने के लिए 12 मार्च को बापू के सब्रमति आस्रम से अमृत महोत्सव की सुरुवात हुई थी इसी दिन बापू की दाड़ी आतरा को भी पुनरजीवित किया गया था तब से जम्मु कस्मीर से लेकर पूरी च भटनाएं ऐसे स्वाधिंता सेनानी जिनका योगदान तो बहुत बड़ा है लेकिन उतनी चर्चा नहीं हो पाई आज लोग उनकी बारे में भी जान पा रहे हैं अब जैसे मोयरांग डे को ही लीजिए मनिपूर का छोटा सा कस्भा मोयरांग कभी नेताजी सुभासंद्र बोज की इंडियन नेस्टलर आर्मी यानी आई एने का एक प्रमुक ठिकाना था यहां आजादी के पहले ही आई एने के करनल शौकत मनिगी ने जिन्दा फैराया था अमरूत महोत्सव के दोरान 14 एप्रिल को उसी मोयरांग में एक बार फीर तरंगा फैराया गया ऐसे कितने ही स्वाधिंता सेनानी और महापुरुस हैं जिन्ने अमरूत महोत्सव में देश याद कर रहा है सरकार और सामाजिक संगठनों की दर्ब से भी नगातार इससे जुड़े कारकम आयोजित किये जा रहे हैं ऐसा ही एक आयोजन इस बार 15 अगस को होने जा रहा है ये एक प्रयास है राष्ट्रगान से जुड़ा हुआ सांसकूरतिक मंत्राले की कोशिश है किस दिन जादा से जादा भारतवासी मिलकर राष्ट्रगान गाएं इसके लिए एक वेबसाइट भी बनाई गई है राष्ट्रगान.in इस वेबसाइट की मदद से आप राष्ट्रगान गाकर उसे रिकॉर्ड कर पाएंगे इस अभ्यान से जुड़ पाएंगे मुझे उमीद है आप इस अनोखी पहल से जरूर जुड़ेंगे इसी तरह के बहुत सारे अभ्यान बहुत सारे प्रयास आपको आने वाले दिनों में देखने को मिलेंगे अमुर्थ महोचव किसी सरकार का कारकम नहीं किसी राजरिदिक दल का कारकम नहीं यह कोटी-कोटी भारत वासियों का कारकम है हर स्वतंत्र और कृतग्य भारतिय का अपने स्वतंत्रता सेनानियों को नमन है और इस महुत्सव की मूल भावना का विस्तार तो बहुत विशाल है ये भावना है अपने स्वाधिनता सेनानियों के मार्क पर चलना उनके सपनों का देश बनाना जैसे देश की आजहदी के मतवाले स्वतंत्रता के लिए एक्जूट हो गए थे वैसे ही हमें देश के विकास के लिए एक्जूट होना है हमें देश के लिए जीना है देश के लिए काम करना है और इसमें छोटे छोटे प्रयास भी बड़े नतीजे ला देते हैं रोज के कामकाज करते हुए भी हम राष्ट्र निर्मान कर सकते हैं जैसे वोकल फॉर लोकल हमारे देश के स्थानिय उद्दम्यों आर्टिस्टों शिल्पकारों मुनकरों को सपोर्ट करना हमारे सहज स्वभाव में होना चाहिए साथ अगस को आने वाला नेशनल हैंडूम डे एक ऐसा अवसर है जब हम प्रयास पूर्वक भी ये काम कर सकते हैं नेशनल हैंडूम डे के साथ बहुत अइतिहासिक प्रुष्टभूमी जुड़ी हुई है इसी दिन 1905 में स्वदेशी आंदोलन की शुरुवात हुई थी साथियों हमारे देश के ग्रामीन और आदिवासी इलाकों में हैंडूम कमाई का बहुत बड़ा साधन है ये ऐसा क्षेतर हैं जिससे लाखों महलाए लाखों बुनकर लाखों शिल्पी जुड़े हुई हैं आपके छोटे छोटे प्रयास बुनकरों में एक नई उम्मीद जगाएंगे आप स्वयम कुछ न कुछ खरीदे और अपनी बात दूसरों को भी बताए और जब हम आजहादी के 75 साल मना रहे हैं तम तो इतना करना हमारी जुम्मेवरी बंती ही है वाईयों आपने देखा होगा साल 2014 के बात से ही मन की बात में हम अक्सर खादी की बात करते हैं ये आपका ही प्रयास है क्या देश में खादी की बिक्री कई गुना बढ़ गई है क्या कोई सोच सकता था कि खादी के किसी स्टोर से एक दिन में एक करोड रुपिय से अधिक की बिक्री हो सकती है लेकिन आपने ये भी कर दिखाया है आप जब भी कहीं पर खादी का आप हमारे गरीब बुनकर भाई और भेनों को ही होता है। इसलिए खादी खरीदना एक तरह से जन सेवा भी है, देश सेवा भी है। मेरा आपसे आगरह है कि आप सभी मेरे प्यारे भाईयों भेनों ग्रामिन इलाकों में बन रहे हैंलूम प्रोडक्स जरूर खरीदें और उसे हैस्टेग माय हैंलूम माय प्राइड के साथ शैर करें। साथियों बात जब आजादी के आंदोलन और खादी की हो तो पुझ्य बापो का स्मरन होना स्वाभाविक है। जैसे बापो के नेतरुतों में भारत छोड़ो आंदोलन चना था। वैसे ही आज हर देशवाजी को भारत जोड़ो आंदोलन का नेतरुत्व करना है। यह हमारा कर्तव हैं कि हम अपना काम ऐसे करें जो विवित्ताओं से हमारे भारत को जोडने में मददगार हो तो आईए हम अमरुत महोचों को यह अमरुत संकल पलें कि देश ही हमारी सबसे बड़ी आस्ता, सबसे बड़ी प्राफिक्ता बना रहेगा नेशन फर्स्ट, आल्वेस फर्स्ट के मंत्र के साथ ही हमें आगे वढ़ना है मेरे पहरे देश्वासियों, आज मैं मन की बात सुन रहे मेरे युवासाथियों का विशेश आभार व्यक्त करना चाहता हूँ अभी कुछ दिन पहले ही माय गौव की और से मन की बात के स्रोताओं को लेकर एक स्टड़ी की गई थी स्टड़ी में ये देखा गया कि मन की बात के लिए संदेश और सुझाव भेजने वालों में प्रमुक्तह कौन लोग है स्टड़ी के बाद ये जानकारी सामने आई कि संदेश और सुझाव भेजने वालों में से करीब करीब 75 प्रतिशत लोग 35 वर्स की आयूश से कमके होते हैं यानि भारत की युवाशक्ति के सुझाव मन की बात को दिशा दे रहे हैं मैं इसे बहुत अच्छे संकेट के रुप में देखता हूँ मन की बात एक ऐसा माध्यम है जहां सकारात्मकता है संवेदन सिलता है मन की बात में हम पॉजिटिव बाते करते हैं इसका करेक्टर कलेक्टिव है सकारात्मक विचारों और सुझावों के लिए भारत के युवाओं की ये सक्रेता मुझे आनदित करती है मुझे इस बात के भी खुशी है कि मन की बात के माध्यम से मुझे युवाओं के मन को भी जानने का आउसर मिलता है साथियों आप लोगों से मिले सुझाव ही मन की बात की असली ताकत है आपके सुझाव ही मन की बात के माध्यम से भारत की विवित्ता को प्रगट करते हैं भारत वासियों के सेवा और त्याक की खुश्मों को चारों दिशाओं में फैलाते हैं हमारे मेहनत का स्युवाओं के इनोवेशन से सब को प्रेरीद करते हैं मन की बात में आप कई तरह के आइडियाज बेजते हैं हम सभी पर तो चर्था नहीं कर पाते हैं लेकिन उन में से बहुत से आइडियाज को मैं सम्मंदित विभागों को जरूर बेजता हूं ताकि उन पर आगे काम किया जा सके साथियों मैं आपको साई प्रनीज जी के प्रयासों के बारे में बताना चाहता हूं साई प्रनीज जी एक सौप्ट्वेट इंजिनियर है आंधर प्रदेश के रहने वाले हैं पिछले बरस उन्हों ने देखा कि उनके यहां मौसम की मार की वज़े से किसानों को काफी नुक्षान उठाना पड़ा था मौसम बिग्यान में उनकी दिलचस्पी बरसों से थी इसलिए उन्हों ने अपनी दिलचस्पी और अपने टैलेंट को किसानों की भलाई के लिए इस्तिमाल करने का फैसला किया अब वे अलग-अलग डेटा सोर्से से भेदर डेटा खरीते हैं उसका विश्टेशन करते हैं और स्थानिय भाषा में अलग-अलग माध्यमों से किसानों के पांग जरूरी जानकारी पहुँचाते हैं भेदर अपडेट्स के अलावा प्रदीची अलग-अलग ट्राइमेट कंडिशन्स में लोगों को क्या करना चीए गाइनस भी देते हैं खासकर बाड से बचने के लिए या फिर तुफान या बिली गिरने पर कैसे बचा जाए इस बारे में भी वो लोगों को बताते हैं साथियों एक और इस नौजवान सौप्वेर एंजिनियर का ये प्रयास दिल को छूने वाला है तो दूसरी और हमारे एक साथी के द्वारा किया जा रहा टेकनोलोजी का उप्योग भी आपको अचंपित कर देगा ये साथी हैं ओडिशा के संबलपूर जिल्ले के एक गाउं में रहने वाले स्रिमान इसाख मुंडा जी है इसाख जी कभी एक दिहारी मद्दूर की रुप में काम करते थे लेकिन अब वे एक इंटरनेट सेंसेशन बन गए है अपने यूटूब चैनल से वो काफी रुपिय कमा रहे हैं वे अपने वीडियोज में स्थानी वेंजन, पारमपरिक खाना बनाने के तरीके अपने घाउं, अपने लाइफस्टाइल, परिवार और खान पान की आदतों को प्रमुक्ता से दिखा थे एक यूटूबर के रूप में, उनकी यात्रा मार्ट 2020 में शुरू ही थी जब उन्होंने ओडिशा के मस्तूर थानी वेंजन, पाखाल से जुड़ा एक वीडियो पोस्ट किया था तब से वे सैंकडो वीडियो पोस्ट कर चुके हैं उनका ये प्रयास कई कारणों से सबसे अलग है खास कर इसलिए कि इससे शहरों में रहने वाले लोगों को वो जिवन सहली देखने का आउसर मिलता है जिसके बारे में वे बहुत कुछ नहीं जानते इसाग मुंडा जी कल्चर और कुजिन दोनों को बराबर मिला करके सेलिब्रेट कर रहे हैं और हम सब को प्रेणा भी दे रहे हैं साथियों जब हम टेक्नोलोजी की चर्चा कर रहे हैं तो मैं एक और इंट्रेस्टिंग विशे की चर्चा करना चाहता हूँ आपने हाल फिलहाल में पड़ा होगा देखा होगा कि IIT मद्रास के अलूमनी द्वारा स्थापित एक स्टार्ट अप ने एक 3D प्रिंटेड हाउस बनाया है 3D प्रिंटिंग करके घर का निर्मान आखिर यह हुआ कैसे दरसल इस स्टार्ट अप ने सबसे पहले 3D प्रिंटर में एक 3D डायमेंशनल डिजाइन को फिल किया और फिर एक विशेश प्रकार के कॉंकरीट के माध्यम से लेयर बाय लेयर एक 3D स्ट्रक्चर फैब्रिकेट कर दिया आपको यह जानकर खुशी होगी कि देश भर में इस प्रकार के कई प्रव हो रहे हैं एक समय था जब छोटे छोटे कंस्ट्रक्शन के काम में भी वर्षों लग जाते थे लेकिन आज टेक्नोलोजी की वजह से भारत में स्थिती बदल रही है कुछ समय पहले हमने दुनिया भर की ऐसी इनोवेटिव कंपनीज को आमतरित करने के लिए एक ग्लोबल हाउसिंग टेक्नोलोजी चैलेंज लॉंच किया था यह देश में अपनी तरह का अलग तरह का अनुखा प्रयास है इसलिए हमने इने लाइट हाउस प्रोजेक्स का नाम दिया फिलहाल देश में छे अलग अलग जगों पर लाइट हाउस प्रोजेक्स पर तीजी से काम चल रहा है इन लाइट हाउस प्रोजेक्स में modern technology और innovative तोर तरीकों का इस्तिमाल किया जाता है इससे construction का time कम हो जाता है साथी जो गर मनते हैं वो अधिक तिकाव, किफायती और आराम दायक होते हैं मैंने हाली में drones के जरिये इन प्रोजेक्स की समिक्षा भी की और कायरे की प्रग्रती को live देखा इन दोर के प्रोजेक्स में brick और mortar walls की जगह pre-fabricated sandwich panel system का इस्तिमाल किये जा रहा है राजकोट में lighthouse french technology से बनाये जा रहा है जिन में tunnel के जरिये monolithic concrete construction technology का इस्तिमाल हो रहा है इस technology से बने घर आपदाओं का सामना करने में कहीं अधिक सक्षम होंगे चेड़ने में America और Finland की technologies pre-cast concrete system का उप्योग किया जा रहा है इससे मकान जल्दी भी बनेंगे और लागत भी कमाएगी राची में Germany के 3D construction system का प्रयोग करके घर बनाये जाएगे इसमें हर कमरे को अलग से बनाये जाएगा फिर पूरे structure को उसी तरह जोड़ा जाएगा जैसे block toys को जोड़ा जाता है अगर तला में नुजिलेन की technology का उप्योग कर steel frame के साथ मकान बनाये जा रहा है जो बड़े भूकम को जेल सकते हैं वही लखनव में कनड़ा की technology का इस्तमाल किया जा रहा है इसमें plaster और paint की जरुवत नहीं होगी और तेजी से घर बनाने के लिए पहले से ही तहियार दिवारों का प्रयोग किया जाएगा साथियों आज देश में ये प्रयास हो रहा है कि ये project incubation centers की तरह काम करे इससे हमारे planners, architects, engineers और students नई technology को जान सकेंगे और उसका experiment भी कर पाएंगे मैं इन बातों को खास तोर पर अपने युवाओं के लिए साजा कर रहा हूँ ताकि हमारी युवा राष्ट हीत में टेक्नोलोजी के नए नए ग्षेत्रों की और प्रोथ्साहित हो सके मेरे प्यारे देश वासियों आपने अंग्रेजी के एक कहावत सुनी होगी तो लर्ण इस टो ग्रो यानि सीखना ही आगे बढ़ना है जब हम कुछ नया सिखते हैं तो हमारे लिए प्रगति के नएने रास्ते खुद बखुद खुल जाते हैं जब भी कहीं लीक से हटकर कुछ नया करने का प्रयास हुआ है मानवता के लिए नए द्वार खुले हैं एक नए युक का आरंब हुआ है और आपने देखा होगा जब कहीं कुछ नया होता है तो उसका परणाम हर किसी को अस्षरी चकित कर देता है अब जैसे कि अगर मैं आपसे पूछो कि वो कौन से राज्य हैं जिने आप सेव एपल के साथ जोड़ेंगे तो जाहिर है कि आपके मन में सबसे पहले हिमाचल पदेश, जमु कश्मीर और उतराखन का नाम आएगा पर अगर मैं कहूं कि इस लिस्ट में आप मनिपूर को भी जोड़ दीजिए तो शायद आप आश्यरे से भर जाएंगे उस नया करने के जजबे से भरे युवाओं ने मनिपूर में ये कारणामा कर दिखाया है आजकल मनिपूर के उख्रूल जीले में सेव की खेती जोर पकड़ रही है यहाँ के किसान अपने बागानों में सेव उगा रहे है सेव उगाने के लिए इन लोगों ने बाकाइदा हिमाचल जाकर ट्रेनिंग भी लिए है इन में से एक है टी एस रिंग फामियों ये पैसे से एक एरोनाटिकल एंजीनियर है उन्होंने अपनी पत्नी स्रीमती टीयस एंजेल के साथ मिलकर सेव की पैदावर की है इसी तरह अवुंगश्री शिम्रे ऑग्स्टीन ने भी अपने बागान में सेव का उत्पादन किया है अवुंगश्री दिल्ली में जॉब करती थी ये छोड़कर वो अपने गाउं लोड़ गई और सेव की खेती शुरू की मणिपूर में आज ऐसे कई एपल ग्रोवर हैं जोनोंने कुछ अलग और नया करके दिखाया है साथियों हमारे आदिवासी समुदाय में बेर बहुत लोग प्रिये रहा है आदिवासी समुदायों के लोग हमेशा से बेर की खेती करते रहे हैं लेकिन कोविड-19 महामरी के बाद इसकी खेती विशेश रूप से बढ़ती जा रही है त्रिपुरा के उना कोटी के ऐसे ही 32 साल के मेरी वासाती है विक्रम जी चक्मा उन्होंने बेर की खेती की शुरुवात कर काफी मुनाफ़ा भी कमाया है और अब तो लोगों को बेर की खेती करने के लिए प्रेरित भी कर रहे है राज्य सरकार भी ऐसे लोगों की मदद के लिए आगे आई है सरकार द्वारा इसके लिए कई विशेश नरसरी बनाई गई है ताकि बेर की खेती से जुड़े लोगों की माम पूरी की जा सके खेती में इनोवेशन हो रहे हैं तो खेती के बाई प्रोडक्स में भी क्रियेटिविटी देखने को मिल रही है साथियों मुझे उत्तरपदेश के लखिमपूर खिरी में किये गए एक प्रयास के बारे में भी पता चला है कोविट के दोरान ही लखिमपूर खिरी में एक अनोखी पहल हुई है वहां महिलाओं को केले के बेकार तनों से फाइबर बनाने की ट्रेनी देने का काम शुरू किया गया बेस्ट में से बेस्ट करने का मारगर केले के तने को काट कर मशिन की मदद से बनाना फाइबर तयार किया जाता है जो जूट या सन की तरह होता है इस fiber से handbag, चटाई, दरी कितनी ही चीजे बनाई जाती है इससे एक तो फसल के कच्रे का इस्तेमाल शुरू हो गया वहीं दूसरी तरफ गाउं में रहने वाली हमारी बेहनों बेटियों को आएका एक और साधन मिल गया बनाना fiber के इस काम से एक स्थानिय मेला को 400 से 600 रुपिय प्रतिदीन की कमाई हो जाती है लखिमपुर खीरी में सेंकड़ों एकर जमीन पर केले की खेती होती है केले की फसल के बाद आम तोर पर किसानों को इसके तने को फैकले के लिए अलग से खर्च करना पड़ता था अब उनके पैसे भी बच जाते हैं यानि आम के आम गुठलियों के दाम यह कहावत यहां बिलकुल सतिक बैठती है साथियों एक और बनाना फाइबर से प्रोडस बनाई जा रहे हैं वहीं दूसरी तरफ केले के आटे से दोसा और गुलाब जामुन जैसे स्वाधिष्ट बेंजन भी बन रहे हैं करणा टक के उत्तर कंडड और दक्षिन कंडड जिलों में महिला यह अनूठा कार्य कर रही है यह शुरुआद भी कोरोना काल में ही हुई है इन महिलाओं ने न सिर्फ केले के आटे से दोसा गुलाब जामुन जैसी चीज़े बनाई बलकि इनकी तश्वीरों को सोशल मीडिया पर शेयर भी किया है जब जादा लोगों को केले के आटे के बारे में पता चला तो उसकी डिमांड भी बढ़ी और इन महिलाओं के आमन्दी भी लखिमपूर खिरी की तरह यहां भी इस इनोवेटिव आइडिया को महिलाएं लीड कर रही है साथियों ऐसे उधारन जीवन में कुछ नया करने की प्रेणा बन जाते हैं आपके आसपास भी ऐसे अनेक लोग होंगे जब आपका परिवार मन की बाते कर रहा हो तो आप इने भी अपनी गपसप का हिस्सा बनाईए कभी समय निकालकर बच्चों के साथ ऐसे प्रेयासों को देखने भी जाईए और आउसर मिल जाए तो खुद भी ऐसा कुछ कर दिखाईए और हाँ यह सब आप मेरे साथ नमो एप या माईगो पर साजा करेंगे तो मुझे और अच्छा लगेगा मेरे प्यारे देश्वासियों हमारे संस्कृत गंतों में एक श्लोग है आत्मार्थम जिवलोके अस्मिन कोन जिवती ही मानवः परम परोपकार्थम योज जिवती सजिवती अर्थात अपने लिए तो संसार में हर कोई जीता है लेकिन वास्तों में वही व्यक्ती जीता है जो परोपकार के लिए जीता है भारत मा के बेटे बेटियों के परोपकार एक प्रयासों की बात है यही तो मन की बात है आज भी ऐसे ही कुछ और साथियों के बारे में हम बात करते हैं एक साथी चंडीगर्द शहर के हैं चंडीगर्द में मैं भी कुछ वर्सों तक रह चुका हूँ यह बहुत खुश मिजाज और खुबसूरत शहर है यहां रहने वाले लोग भी दिलदार है और हाँ अगर आप खाने के शौकीन हो तो यहां आपको और आनंद आएगा इसी चंडीगर्द के सेक्टर 29 में संजे राना जी फूड स्टॉल चलाते हैं और साइकल पर छोले भटूरे बेचते हैं एक दिन उनकी बेटी रिदिवा और भतीजी रिया एक आइडिया के साथ उनके पास आई दोनों ने उनसे कोवीड वैक्सिन लगवाने वालों को फ्री में छोले भटूरे खिलाने को कहा वेश के लिए खुशी खुशी तयार हो गए उन्होंने तूरंत ये अच्छा और नेक प्रयाश शुरू भी कर दिया संजेर आना जी के छोले भटूरे मुप्त में खाने के लिए आपको दिखाने पड़ेगा कि आपने उसी दिन वैक्सिन लगवाई है वैक्सिन का मैसेज दिखाते ही वे आपको स्वादिस्थ छोले भटूरे दे देंगे कहते हैं समाज की भलाई के काम के लिए पैसे से ज़्यादा सेवा भाव करतवे भाव की ज़्यादा आवश्यक्ता होती है हमारे संजे भाई इसी को सही साबित कर रहे हैं साथियों ऐसे ही एक और काम की चर्चा हाज करना चाहूंगा ये काम हो रहा है तमुल नारू के निलगीरी में वहां राधिका साथ्री जी ने एम्बूरेक्स प्रोजेक्ट की शुरुवात की है इस प्रोजेक्ट का मकसद है पाहडी इलाकों में मरीजों को इलाज के लिए आसान ट्रांसपोर्ट उपलब्द कराना राधिका कुन्नूर में एक कैफे चला दिये हैं उन्होंने अपने कैफे के साथियों से एम्बूरेक्स के लिए फंड जुटाया निलगिरी पहडियों पर आज छे एम्बूरेक्स सिवारत हैं और दूर दराज के हिस्सों में इमर्जन्सी के समय मरीजों के काम आ रही हैं एम्बूरेक्स में स्ट्रेचर, ऑक्सिजन सिलिंडर, फर्स्टेट बॉक्स जैसी कई चीजों की ववस्ता है साथियों संजय जी हो या रादिकाजी इनके उधारों से पता चलता है कि हम अपना कारिया, अपना व्यवसाय, नोकरी करते करते भी सेवा के कारिय कर सकते हैं साथियों कुछ दिन पहले एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग और बहुत ही इमोशनल इवेंट हुआ जिससे भारत जॉर्जिया मैत्री को नई मजबुती मिली इस समारों में भारत ने सैंट क्वीन केटिवान के होली रेलीक यानि उनके पवीत्र स्मृती चिन को जॉर्जिया की सरकार और वहां की जनता को सौपा इसके लिए हमारे विदेश मंत्री स्वयम बहां गए थे बहुती बावुक माहोल में हुए इस समारों में जॉर्जिया के राश्पती प्रधान मंत्री अनेग धर्मगुरू और बड़ी संख्या में जॉर्जिया के लोग उपस्तित थे इस कारकम में भारत की प्रसुंसा में जो सब तक है गए वो बहुती यादगार है इस एक समारों ने दोनों देशों के साथ ही गोवा और जॉर्जिया के बीच के समंधों को भी और प्रगाड कर दिया है ऐसा इसलिए क्योंकि सैंट क्वीन केटवान के ये पवित्र अवशेश 2005 में गोवा के सैंट आगस्टिन चर्च से मिले थे साथियों आपके मन में सवाल होगा कि ये सब क्या है ये कब और कैसे हुआ दरसल ये आज से 400-500 साल पहले की बात है क्वीन केटवान जॉर्जिया के राजपरिवार की बेटी थी दस साल के कारवस के बाद 1624 में वो शहीद हो गई थी एक प्राचीन पुर्टुगाली दस्तावेच के मताबिक सेंट क्वीन केटवान की अस्थियों को ओल्ड गोवा के सेंट आगस्टिनियन कॉन्वेंट पे रखा गया था लेकिन लंबे समय तक यह माना जाता रहा कि गोवा में दफ्णागे उनके उशेश 1930 के भुकम में गायब हो गए थे भारत सरकार और जॉर्जिया के इत्यासकारों रिसर्चर्स, आर्कियोलोजिस्ट और जॉर्जियन चर्च के दसकों के अथक प्रयासों के बाद 2005 में उन पवित्र अवसेशों को खोजने में सभलता मिली थी ये विशे जॉर्जिया के लोगों के लिए बहुत ही भावनात्मक है इसलिए उनके हिस्टोरिकल, रिलिजियस और स्पिरिच्वल सेंटिमेंट्स को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने इन अवसेशों का एक आउंस जॉर्जिया के लोगों को भेंट में देने का निले लिया भारत और जॉर्जिया के साजे इतियास के अनुठे पक्ष को संजोय रखने के लिए मैं आज गोवा के लोगों को रदय से धन्वाद देना चाहूँगा गोवा कई महान अध्यात्मिक धरोहरों की भूमी रही है सैंट आगस्टिन चर्च युनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट चर्ची एंड कॉन्वेंट्स अब गोवा का एक हिस्सा है मेरे पहरे देशवासियों जोड़ जार से अब मैं आपको सीधे सिंगापूर लेकर चलता हूँ जहां इस महिने के शुरुवात में एक और गवरोशाली अवसर सामने आया सिंगापूर के प्रधान मंत्री और मेरे मित्र ली सेन लूंग ने हाली में रिनोवेट किये गए सिलाट रोड गुरुद्वारा का उधारन किया उन्होंने पारंपारिक सिख पगड़ी भी पहनी थी यह गुरुद्वारा लगवक सों साल पहले बना था और यहां भाई महराज सीजी को समर्पित एक समारक भी है भाई महराज सीजी ने भारत की स्वतंतरदा के लिए लड़ाई लड़ी थी और यह पल आजहदी के 75 साल मना रहे हैं तब और अधिक प्रेरक बन जाता है ऐसे ही प्रयासों से मिलती है इनसे यह भी पता चलता है कि सवहार्दपूर महावल में रहने और एक दूसरे की संस्कूरूती को समझने का कितना महत्व है मेरे प्यारे देशवासियों आज मन की बात में हमने अनेक विशों की जर्चा की एक और विशह है जो मेरे दिल के बहुत करीब है ये विशह है जल सवरक्षन का मेरा बच्पन जहां गुजरा वहाँ पानी की हमेशा से किल्लत रहती थी हम लोग बारिस के लिए तरस्ते थे और ते पानी की एक एक मुंद बचाना हमारे समस्कारों का हिस्सा रहा है अब जन भागीदारी से जल सवरक्षन इस मंत्र ने वहाँ की तस्वीर बदल दी है पानी की एक-एक मुंद को बचाना पानी की किसी भी प्रकार की बरबाईदी को रोकना ये हमारी जीवन सहली का एक सहज हिस्सा बन जाना चाहिए हमारे परिवारों के ऐसी परंपरा बन जानी चाहिए जिसे हर एक सदस्य को गर्व हो साथियों, प्रकूति और परियावरा की रक्षा भारत के सांस्कूतिक जीवन में हमारे दैनिक जीवन में रचा बसा हुआ है वहीं बारिस और मौनसुन हमेशा से हमारे वीचारों, हमारी फिलोसॉफी और हमारी सभ्यता को आकार देते आए है रुतु सहुवार और मेगदूत में महा कभी कालिदास ने वर्षा को लेकर बहुत ही सुन्दर वर्णन किया है साहित्य प्रेमियों के बीच ये कविताएं आज भी बेहत लोगप्री है रुगवेत के परजन्य सुक्तम में भी वर्षा के संदेरे का खुबसूरती से वर्णन है इसी तरह स्रीमत भागवत में भी काव्यात्मक रूप से प्रुथ्वी सुर्य और वर्षा के बीच के समंधों को विस्तार भी आ गया है अस्टव मासान निपतम यदः भुमयायहा च ओद मयम बसू स्वगोभी ही मक्तुम आरे भे परजन्यहकाल आगते अर्थात सुर्य ने आठ महिने तक जल के रूप में प्रुथ्वी की संपदा का दोहन किया था अब मौनसुन के मौसम में सुर्य इस संचित संपदा को प्रुथ्वी को वापिस लौटा रहा है वाकई मौनसुन और बारिस का मौसम सिर्फ खुबसुरत और सुहना ही नहीं होता बलकि यह पोशन देने वाला जीवन देने वाला भी होता है वर्षा का पानी जो हमें मिल रहा है वो हमारी भावी पीडियों के लिए है यह हमें कभी भूलना नहीं चाहिए आज मेरे मन में विचार आया कि क्यों इन रोचक संदर्पों के साथ ही मैं अपनी बात समाप्त करूँ आप सभी को आने वाले परवों की बहुत बहुत सुबकामना है परवों और उत्सों के समय यह जरूर याद रखेगा कि कोरोना अभी हमारे बीच से गयान नहीं है कोरोना से जुड़े प्रोटोकॉल आपको भूलने नहीं है आप स्वस्त और प्रसंदर है बहुत बहुत धन्यवाद पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यानि मन की बात मधे बहुत पच्छा गोष्टिन वर्ती भाष्य के लेला है अने गोष्टिन वर्ती गनी प्रकाश टाकला है कारगेल युद्धा तिल वीरानना शर्दान जली अरपन देखिलतानी के लेली आए तद्र नानोमले पुर्ण भारत भरा मधे प्रगती साली ले आए टोक्यो ओलम्पिक साथे गेलेला क्राडून ना तनी आवे शुभेच्चा देखिल दिला